haryana के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के दिग्गज नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा कांग्रेस से काफी समय से नाराज चल रहे थे और आज उनकी मीटिंग चल रही है जिसमें पता चलेगा कि वो कांग्रेस के साथ बने रहेंगे या नहीं। इस बारे में पूरी बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर संपत सर। सर, मैं आपसे जानना चाहूंगी इस बारे में कि अंदर मीटिंग में क्या फैसला लिया गया है?
नहीं, अंदर मीटिंग में कोई फैसला नहीं लिया गया। पहले इन्होंने ये कहा था कि मैं कमेटी बनाऊंगा, लोगों ने जब इनको ऑथराइज कर दिया कि आप फैसला लें ताकि पार्टी को मजबूत करें और हम इस पोजीशन में आए कि बीजेपी के सामने लड़ाई लड़ सकें, एग्जिस्टेंस का सवाल आ गया था हमारा, इसलिए इन्होंने फिर एक कमेटी बना दी और कमेटी को आज मीटिंग बुला ली और मीटिंग में सबके इंडिविजुअल व्यूज़ ले लिए। और इंडिविजुअल व्यू लेने का एक फ़ायदा होता है कि कई बार आदमी सारे सबके सामने राय नहीं दे सकता अपना, किसी ने पार्टी में रहने का दिया होगा, किसी ने नहीं रहने का दिया होगा, किसी ने कहा होगा ऑर्गेनाइजेशन को रीऑर्गेनाइज कराओ, कुछ और करो, जो जो अलग अलग राय दी थी। लेकिन हमारा तो कहना यही है कि पार्टी को यही कहा जाए कि भैया संगठन बनाओ, हमें ये नहीं है तौर हटाओ या ना हटाओ।
सर, ऐसा सामने आ रहा है कि पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी में जा सकते हैं या पार्टी छोड़ देंगे, कोई और पार्टी ज्वाइन कर लेंगे, उसको लेके आपका क्या?
नहीं, ये देखिए वैसे तो हाइपोथेटिकल बातें हैं, रोजाना अखबार अखबारों में आती रहती है, कभी कहीं आती रहती है, लेकिन हुड्डा साहब ने अब तक टू my knowledge कभी भी मुझे कभी आज तक नहीं कहा कि पार्टी छोड़ने की बात करूँ। उन्होंने हमेशा ये कहा कि मेरी चार पीढ़ियाँ कांग्रेस के अंदर रही है, वो मेरे लिए लास्ट दिन होगा, मैं कब छोड़ छोड़ दूँ तो मेरे लिए मैं बहुत मुश्किल होगा, मेरे लिए कहा है उन्होंने, बहुत मुश्किल होगा मेरे लिए छोड़ना। अब I don't know कि वो कितना मुश्किल होगा कि नहीं होगा, वो फैसला वो करेंगे। लेकिन वो कह रहे हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशन बना था हमारा संविधान, उस संविधान समिति में उनके पिताजी थे, इतनी फाइट की है सारी उम्र कांग्रेस पार्टी के अंदर, कांग्रेस पार्टी को बनाने में देश में और प्रदेश में इनका बहुत बड़ा रोल रहा है। इसलिए मुझे लगता है कि एकदम एब्रप्टली कैसे छोड़ देंगे, हालांकि दुखी हैं, जनता की वजह से दुखी हैं, अपना उन्हें कुछ नहीं चाहिए, जनता को चाहिए कि जनता के लिए चाहते हैं कि आज जनता के हालात बहुत ख़राब हो गए पिछले पाँच साल में प्रदेश के अंदर हर आदमी लुट रहा है, चाहे वो जमींदार है, किसान है, मजदूर है, व्यापारी है, हर कोई रो रहा है, चाहे कर्मचारी रोज सड़कों पर जा रहे हैं। अब उनकी बात सुनेगा कांग्रेस नहीं सुनेगी तो कौन सुनेगी? हम उस पोजीशन में नहीं बचे हैं, क्योंकि हम क्रिटिकल कंडीशन में आ गए हैं, तो इस क्रिटिकल कंडीशन से निकलने की बात है, अभी भी निकल जाए तो कोई बात नहीं, हालांकि it is to late.
हमारे जितने भी जो नेता लोग आए हुए हैं उन सभी से मंथन हो रहा है, उनको सबको अलग अलग बुला करके राय ली जा रही है।
सर्वसम्मति से एक फैसला हुआ कि सौ के सौ आदमी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ हैं और अब वो एक एक से अपनी राय ले, ले रहे हैं। मैंने भी अपनी राय रखी है, बाकी लोगों ने भी अपनी राय रखी है और उसके बाद वो फैसला लेंगे।
फैसला कब तक हो जाएगा, तोड़ कब?
मुझे लगता है आज शाम को या कल सुबह तक हर हालत में फैसला हो जाएगा।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा को ऑथराइजेशन मिल गई है कि जो वो फैसला लेंगे पार्टी उस चीज़ का कदर करेगी, उस चीज़ का सम्मान रखेगी। मैं फराह खान, कैमरा पर्सन राहुल के साथ R9 TV Delhi.